नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ दृष्टि गुप्ता। पश्चिमी बंगाल में एक बार फिर से ममता बनर्जी की सरकार मुश्किलों में घिर गई है। वैसे पश्चिम बंगाल की सरकार का नाम बदलकर अगर घोटाले की सरकार रख देंगे तो कुछ गलत नहीं होगा। ऐसा हम नहीं, पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी की सरकार में हुए घोटाले चीख चीख कर कह रहे हैं। पश्चिम बंगाल की सरकार पर शिक्षक भर्ती घोटाला, दमकल भर्ती घोटाला, नगर पालिका भर्ती घोटाला, मनरेगा में भ्रष्टाचार, cooperative bank में घोटाला, Group D की नियुक्ति में भ्रष्टाचार जैसे कई आरोप लगे हैं। मंत्रियों के साथ साथ कई नेता और अफसरों की गिरफ्तारियां भी हुई हैं। कोर्ट के आदेश के बाद ED और CBI पूरे मामले की जांच कर रही है, लेकिन लोग अब चाहते हैं कि दोषियों को सजा मिले। क्या है पूरा मामला जिसको बाद में ममता बनर्जी की सरकार बुरी तरह से फंस गई है, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा आज हम खोलेंगे।
सवालों के घेरे में ममता बनर्जी की सरकार। पश्चिम बंगाल में लगा घोटालों का मेला। लोगों ने की घोटालेबाजों पर कार्रवाई की मांग। क्या घोटालेबाजों को बचा रही ममता सरकार?
पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस की सुप्रीमो ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस भ्रष्टाचार के आरोपों से घिरी हुई है। साल 2011 में वाम मोर्चा को पद से हटाने के बाद सत्ता में आई तृणमूल कांग्रेस के नेताओं पर पिछले 12 सालों से भ्रष्टाचार के कई गंभीर आरोप लगे हैं। शिक्षक भर्ती घोटाला, दमकल भर्ती घोटाला, नगर पालिका भर्ती घोटाला, मनरेगा में भ्रष्टाचार, cooperative bank में घोटाला, Group D की नियुक्ति में भ्रष्टाचार जैसे कई आरोप लगे हैं। Calcutta high court और कुछ में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर CBI और ED इन मामलों की जांच कर रही है। पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी सहित टीएमसी के आला नेताओं की गिरफ्तारी हुई है। करोड़ों के घोटाले हुए और पैसों के बदले नौकरियां दी गईं। कई अभी भी जेल की सलाखों के पीछे हैं। कोर्ट में मामले की सुनवाई चल रही है। इस बीच ED में नौकरी भर्ती के मामले में अभिषेक बनर्जी, उनकी पत्नी और उनके पिता और मां को तलब करने और न्यायपालिका भर्ती घोटाले में मंत्री रथिन घोष के घर पर ED की छापेमारी और 8 अक्टूबर को मंत्री फिरहाद हकीम, पूर्व मंत्री मदन मित्रा, दमदम नगरपालिका के चेयरमैन हरेंद्र सहित टीएमसी के कई नेताओं के घर पर CBI की छापेमारी के बाद फिर से ये पूरा मामला गर्मा गया है। दूसरी तरफ कोर्ट ने भी ED और CBI पर जल्द मामले के निपटारे के लिए दबाव बनाना शुरू किया है। ऐसे में ये जानना बेहद ही महत्वपूर्ण होगा कि आखिर बंगले में कैश फॉर जॉब की कहानी कैसे शुरू हुई। भ्रष्टाचार में टीएमसी के नेता, मंत्री, कार्यकर्ता, आला अधिकारी से लेकर स्टाफ सभी का नेक्सस काम कर रहा था और इस नेक्सस ने भ्रष्टाचार की पूरी कहानी लिखी।
मंत्री की गिरफ्तारी से शुरू हुई कहानी।
शिक्षक भर्ती घोटाले में भ्रष्टाचार का पहला खुलासा जुलाई 2022 में हुआ। ED ने पूर्व मंत्री और तृणमूल कांग्रेस के तत्कालीन शिक्षा और उद्योग मंत्री पार्थ चटर्जी के घर पर रेड मारी। उसके बाद उनकी करीबी सहयोगी अर्पिता मुखर्जी के घर पर भी छापेमारी की गई और अर्पिता मुखर्जी के फ्लैट से 50 करोड़ रुपए के कैश, सोने के साथ साथ कई घरों के कागजात जब्त किए गए। उसके बाद पार्थ चटर्जी और अर्पिता मुखर्जी को गिरफ्तार कर लिया गया था। लेकिन जिस तरह से 24 घंटों तक रुपयों की गिनती होती रही, उससे पूरे देश की नजर इस घटना पर गई और इसकी सुर्खियां बनी थी। बाद में ED और CBI जांच में खुलासा हुआ कि पार्थ चटर्जी शिक्षा मंत्री थे। उस समय साल 2014 में बंगाल स्कूल सर्विस कमीशन ने शिक्षक भर्ती के लिए नौकरी का आवेदन निकाला। ये भर्ती प्रक्रिया साल 2016 से शुरू हुई और आरोप लगे कि शिक्षा मंत्री ने स्कूल सर्विस कमीशन के आला पदाधिकारियों और टीएमसी नेताओं के साथ मिलकर पूरे घोटाले को अंजाम दिया। जांच में खुलासा हुआ कि टीएमसी के निचले स्तर के नेताओं ने ऐसे उम्मीदवारों से संपर्क बनाया जिन्हें कम नंबर मिले थे। उन उम्मीदवारों से टीएमसी के कुछ आरोपी नेताओं ने पैसे लिए और उनकी लिस्ट मंत्री और अधिकारियों के पास पहुंचे। मंत्री और अधिकारियों को मंजूरी के बाद नंबर बदले गए और जिन उम्मीदवारों को कम नंबर मिले थे उनके नंबर बढ़ाए गए और उसी के आधार पर मेरिट लिस्ट भी जारी हुई थी।
नौकरियों के बदले पैसों का हुआ बंदर बांट।
जिन उम्मीदवारों को कम नंबर मिले थे उनसे टीएमसी के कार्यकर्ताओं के माध्यम से पैसे लिए गए और उन्हें पैसों के एवज में नौकरियां दी गईं। ऐसे उम्मीदवारों को नौकरियां दी गईं जो टीईटी की परीक्षा पास नहीं कर पाए थे और इस नौकरी की बंदरबांट में टीएमसी के नेता से लेकर आला अधिकारी तक शामिल थे। बाद में इनमें से कईयों की गिरफ्तारियां भी हुई और फिलहाल वो जेल की सलाखों के पीछे हैं। आरोप है कि बंगाल शिक्षक भर्ती घोटाला बत्तीस हजार प्राथमिक शिक्षकों को अनैतिक रूप से नौकरी दी गई है। ग्रुप सी में कार्यरत 842 लोगों को नौकरी दी गई। दमकल विभाग और नगर पालिका में भर्ती में धांधली हुई। CBI और ED ने जब जांच शुरू की तो घोटालों के तार जुड़ते चले गए और शिक्षक भर्ती घोटाले के साथ साथ नगर पालिका में भर्ती, दमकल में भर्ती के मामले सामने आए। आरोप लगा कि नगर पालिका में टीएमसी नेताओं की सिफारिश के बाद नौकरियां दी गईं। नगर पालिका विभाग में अनैतिक रूप से नौकरी देने के मामले में पहले मंत्री रथिन घोष के घर पर ED ने छापेमारी की और अब CBI ममता बनर्जी के करीबी माने जाने वाले मंत्री और कोलकाता नगर निगम के मेयर फिरहाद हकीम के घर पर छापेमारी की है। फिरहाद हकीम के घर पर छापेमारी काफी महत्वपूर्ण मानी जा रही है क्योंकि वो तृणमूल कांग्रेस के न केवल आला नेता हैं बल्कि ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी के काफी करीबी माने जाते हैं। Calcutta high court ने विशेषकर न्यायाधीश अभिजीत गंगोपाध्याय ने भ्रष्टाचार के आरोपों को गंभीरता से लिया और कई मामलों में CBI और ED का जांच का आदेश दिया। हालांकि कोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी हाई कोर्ट के आदेश को बहाल रखा और इस मामले में गिरफ्तारियों के बाद अब इनकी जांच चल रही है और कोर्ट में मामला चल रहा है।
कोर्ट में लटका मामला अब फैसले का इंतजार।
बंगाल में नौकरियों में घोटाले का मुद्दा राष्ट्रीय स्तर पर गूंजा। बीजेपी ने इसका मुद्दा बनाते हुए तृणमूल कांग्रेस पर हमला बोला। हालांकि टीएमसी ने पूरे मामले को राजनीति से प्रेरित करार दिया, लेकिन पूर्व मंत्री पार्थ चटर्जी की गिरफ्तारी के बाद उन्हें पार्टी से निकाला गया। इसी तरह से कई नेताओं के खिलाफ कार्रवाई की है, लेकिन टीएमसी पूरे मामले की ED और CBI की राजनीतिक उद्देश्य से प्रेरित होकर कार्रवाई करार दे रही है। वरिष्ठ राजनीतिक विश्लेषक Partha Mukhopadhyay cash for job घोटाले को लेकर कहते हैं कि शिक्षक भर्ती घोटाला, मनरेगा घोटाला, नगर पालिका में घोटाला, cooperative bank और Group D स्टाफ में घोटाले के कई मामले आए हैं और इन मामलों की सुनवाई कोर्ट में हो रही है। कई गिरफ्तारियां भी हुई हैं, लेकिन अब लोग ये सवाल कर रहे हैं कि इन मामलों पर फैसला कब आएगा। तृणमूल कांग्रेस आरोप लगा रही है कि राजनीतिक उद्देश्य ED और CBI का इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन लोग अब निष्कर्ष देखना चाहते हैं। लोगों की ये धारणा बनती जा रही है कि जानबूझकर मामले को लटकाया जा रहा है। उनका कहना है कि जिस तरह से इन भ्रष्टाचार के मामलों को खींचा जा रहा है, उससे ये संदेश जा रहा है कि इस देश में सभी के लिए कानून समान नहीं है। ED या CBI बुलाती है, लेकिन राजनीतिक नेता सम्मन पर जाने से इनकार कर रहे हैं। उनके खिलाफ ED भी हार्ड स्टेप नहीं ले पा रहा है। ऐसे में लोगों के मन में आशंका पैदा हो रही है और टीएमसी इसका राजनीतिकरण का तमगा देने में कामयाब हो रही है, जबकि हजारों लोगों को नौकरियों से वंचित किया गया है। इसमें नेता से लेकर अफसर तक शामिल रहे। न्यायालय में मामले चल रहे हैं और लोग अब ये देखना चाह रहे हैं कि दोषियों को सजा मिले और वंचितों को उनका हक मिले। वहीं दूसरी तरफ राजनीतिक दृष्टिकोण से अगर पूरा मामला देखा जाए तो इतने घोटालों के सामने आने के बाद ममता बनर्जी की सरकार बुरी तरह से घिर चुकी है और उसकी फजीहत भी खूब हो रही है, लेकिन ममता बनर्जी अपनी कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं है। एक के बाद एक घोटाले से जनता को लूटने का काम ममता बनर्जी की सरकार के मंत्रियों ने किया, लेकिन फिर भी ममता बनर्जी की खामोशी ने बहुत गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। अब देखना होगा कि आखिर ये घोटालों की सरकार कब तक चलेगी। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. जय हिंद।